Hello friends, welcome back to my channel यहाँ पर आपके लिए मैं multiplication trick लाईग हूँ तो यह बहुत ही easy trick है तो यहाँ पर हम 12 को 14 से multiply करेंगे तो हम यहाँ पर trick से ही multiply करेंगे तो देखें यहाँ पर हम क्या करेंगे यह जो 10s place पर जो number है वो उनको हम यहाँ नीचे लिख लेंगे 2 और यह 4 उसके बाद आपको इस 14 में इस 2 को add करना है तो क्या आएगा 14 प्लस 2 क्या होते 16 देन आपको इन दोनों का multiply करना है 2 4s are 8 इस तरह हमने बहुत ही कम second में इसका answer लिकर आए है तो चलिए एक और example देखते है अब हम 13 को 12 से multiply करेंगे तो यहाँ पर हम 10th place के number लिख लेंगे 3 और 2 उसके बाद इस 12 में इस 3 को हम क्या करेंगे add करेंगे 12 प्लस 3 क्या होते 15 और यह 3 2s are 6 तो इस तरह 156 इसका answer आया यानि calculator से भी fast हमने इसे solve किया है तो next example देखेंगे तो यहाँ पर हम 18 को 14 से multiply देंगे तो यहाँ पर लिखना है हमें 8 और यहाँ पर लिखना है 4 और इस 8 को इस 14 में हमें add करना है तो 14 प्लस 8 कितने होते हैं 22 होते हैं तो यहाँ पर हम 22 लिखेंगे उसके बाद यह 8 4s are कितने होंगे 32 32 हम यहाँ लिखेंगे और इसका यह जो 2 है यहाँ पर लिखेंगे और यह जो 3 है इसे हम इसमें carry करेंगे यानि 3 प्लस 2 कितने होते 5 तो इसका answer आया है 252 तो यह इसका right answer है चलिए एक another example लेंगे देखी यहाँ पर हम 17 को 19 से multiply देंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे 9 और यहाँ लिखेंगे 7 तो इस 19 में हम इस 7 को क्या करेंगे add करेंगे 19 प्लस 7 कितने होते 26 और 7, 9,000 क्या होता है 63 तो यह 63 यहाँ लिखेंगे इसका जो 3 है यहाँ लिखेंगे और यह 6 को यहाँ पर carry करेंगे तो 6 plus 6 कितने होते है 12 और ये 1 को यहाँ पर क्यारी करेंगे 2 plus 1 क्या होता है 3 तो हमारा answer क्या आया है 323 323 तो इस तरह से ये trick से हमने सारे multiplication किये है तो एक question मैं आपको देती हूँ 16 multiplied by 18 इसको आपको इस trick से ही solve करके मुझे answer comment करना है वीडियो पसंद आया तो उसे like कीजे अपने दोस्तों से share कीजे और मेरे चैनल को subscribe कीजे तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye and take care